1 जनवरी से यह केवल तीन काम कर लीजिए, आप आसानी से बोर्ड परीक्षा 2024 में एक अच्छा परसेंटेज फोड़ लेंगे। अगर आपकी अभी तक बोर्ड परीक्षा की तैयारी अच्छे से नहीं हुई है तो अब से भी आप शुरुआत करके एक बढ़िया परसेंटेज फोड़ सकते हो, लेकिन आपको एक स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करनी होगी, एक सही वे में आपको पढ़ाई करना होगा। आगे मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों से पूछना चाहता हूं, ईमानदारी से नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, अभी तक कितना परसेंट की तैयारी हुई है आपकी। नीचे कमेंट बॉक्स में ईमानदारी से कमेंट करके बताना। अगर तैयारी नहीं हुई है तो किस सब्जेक्ट की क्या चीजें नहीं तैयार है, यह भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। हम उसी के अकॉर्डिंग आपको क्लासेस देंगे और मैं आपसे वादा करते हैं कि उन सभी चीजों को हम तैयार कराएंगे। और सबसे पहली बात, आप सभी लोगों से मैं शुरू करने से पहले एक और बात मैं बोलना चाहता हूं कि भाई काफी सारे बच्चे ये, इसमें मैं बात करता हूं 2.0 वाले चैनल से जब लाइव आके तो पता चलता है खूब ज्यादा टेंशन में, वो पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, टेंशन ले रहे हैं, बस सोच रहे हैं बस। तो एक बात ध्यान रखना, नहीं टेंशन लेने से कोई फायदा होने वाला है, नहीं तैयारी होने वाली है, नहीं सोचने से कोई फायदा होने वाला है, नहीं तैयारी होने वाली है। आपको नहीं सोचना है, नहीं टेंशन लेना है, जो काम करना है केवल पढ़ाई करनी है। सबसे पहली बात, इस बात को दिमाग में रख लेना कि टेंशन लेकर आप सोच रहे हो कि हो जाएगी तैयारी, नहीं होगी। जो जो भी रीजन रहा हो, जिसकी वजह से भी आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ाई कर पाया हो, वो आपकी बात है। लेकिन हाँ, आप सोच रहे हो कि एक महीने डेढ़ महीने बचे हैं, एक ही महीने बचे हैं, तो क्या उसमें से आप टेंशन लेकर तैयारी कर लोगे? नहीं ले पाओगे। और जो पढ़ रहे हो ना, वो सब चीजें भूल जाएंगी, याद ही नहीं होंगी। इसलिए टेंशन मत लीजिए, जो चीजें मैं बता रहा हूं उसको कीजिए, निश्चित रूप से आपको फायदा होगा और बढ़िया तरीके से फायदा होगा। इधर देखिए, सबसे पहली बात, आपको एक चीज नहीं करना है। कुछ बच्चे क्या होते हैं, उठते हैं पढ़ने के लिए और पूरा सिलेबस है पढ़ने के चक्कर में पड़ जाते हैं, सोचते हैं कि एक महीना में हम खोद देंगे, फोड़ देंगे, तोड़ देंगे। एक बात ध्यान रखना, अब आपको पूरे सिलेबस पढ़ने की कोशिश नहीं करनी है, कतई नहीं करनी है। सिलेबस पढ़ने की कोशिश करोगे तो मारे जाओगे। 55-60% आ जाओ उतना ही बहुत है। स्मार्ट तरीका अपनानी है। सिलेबस पढ़कर आप कुछ नहीं कर सकते। अब अब आपको क्या करनी है तो ध्यान सुनो, 1 जनवरी से आपको ये तीन चीजों पे काम करनी जो कि मैंने आपको बताया। सबसे पहली बात, जिन्होंने सब कुछ पढ़ रखा है, जिन्होंने सब कुछ पढ़ रखा है उनको रिवीजन करना है। अब रिवीजन कैसे करना है ये आपको ना आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं बताने के लिए तैयार हूं। एक वीडियो ला के दूंगा कि रिवीजन कैसे करना है, उसमें तरीका बता दूंगा। जिन्होंने सब कुछ पढ़ रखा उनको रिवीजन करना है, और जिन्होंने नहीं पढ़ा सर उनको क्या करना है, जिनकी तैयारी कुछ नहीं है उनको क्या करना है, तो उनको भी जो चैप्टर उन्होंने पहले से पढ़ रखा है, ऐसी बात नहीं किताब ही नहीं खोले होंगे आप लोग। मान ले आप ऐसे भी हैं किताब नहीं खोले होंगे तो उनके लिए भी मैं बता रहा हूं, लेकिन अगर मान लीजिए आपने किताब खोला है, चार चैप्टर, पांच चैप्टर, छह चैप्टर, जो भी आपने पढ़ रखा है उसको पहला काम आप रिवाइज करो। सबसे पहला काम उसको रिवाइज करो। कैसे रिवाइज करना है इसके लिए मैंने बताया, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, अगर आपको जरूरत है तो मैं बना के दे दूंगा आपको। इसी वीडियो में आपको बता के वीडियो लंबा करने से कोई मतलब नहीं, तरीका आपको बता रहा हूं। दूसरा काम क्या करना है, अगर आपने सब कुछ पढ़ रखा है तो भी, नहीं भी पढ़ा है तो भी, आपको एक ही काम करना है, पूरे चैप्टर के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसको क्या करना है, यहां पे ध्यान दो, पढ़ना भी है और लिखना भी है, क्योंकि लिखोगे तभी एग्जाम में लिख पाओगे। सो के केवल कॉपी खोल के देखोगे तो इससे एग्जाम में लिख नहीं पाओगे, नहीं पढ़ पाओगे। तो पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्या करना है, पढ़ना भी है, और पढ़ने के बाद देखो याद करने का तरीका यही होता है, एक बार ध्यान से पढ़ लो, फिर आंखों से स्कैन कर लो, यानी स्कैन करने का मतलब ध्यान से पढ़ लो उसे, फिर उसको सोचो क्या पढ़े हम, जहां भूल रहा है फिर उसको देख लो, ऐसे कर लिए। उसके बाद लिखना शुरू करो। कुछ लोग कहेंगे सर लिखने लगेंगे तो बहुत समय लगेगा, अरे कुछ नहीं समय लगेगा। मान लो आपके, मान लो आपके तेरह चैप्टर है, तेरह चैप्टर है पढ़ने के लिए, है ना। अगर इसमें देखोगे ना, तेरह चैप्टर में देखोगे ना, लॉन्ग क्वेश्चन जो पांच नंबर है, पांच नंबर वाले जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं तेरह चैप्टर से मैक्सिमम होंगे तो बीस होंगे या फिर बाईस होंगे। मैं फिजिक्स में चौदह चैप्टर है फिर, या चौदह पंद्रह चैप्टर फिजिक्स में है, तो इसमें बाईस, बीस बाईस हम लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चन कराया है, बस बाईस क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन है। करना चाहोगे एक दिन में तीन तीन करोगे, चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा वो लॉन्ग क्वेश्चन। तो आप बहुत ज्यादा नहीं है अगर आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करना चाहो तो। इसी तरह साठ देखोगे, तेरह चैप्टर है, चौदह चैप्टर मान लो, मान लो पंद्रह चैप्टर या सोलह चैप्टर मान लो, बीस चैप्टर मान लो, आप जितना चैप्टर मानना है मान लो। बहुत देखोगे साठ, एक चैप्टर में पांच होंगे या छह होंगे इंपॉर्टेंट, तो सौ या एक सौ बीस होंगे। आपके पास दिन कितना है, तीस दिन भी है जनवरी का। अगर सौ भी है तो एक दिन में तीन चार क्वेश्चन तो रट सकते हो एक सब्जेक्ट का, आराम से फोड़ लोगे यार। बस एक सही रणनीति आपके पास होना चाहिए। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही तैयार करना है और किसी भी चीज को छूना तक नहीं है। और कैसे करना है, मैंने बताया, पढ़ना है पहले ध्यान से, मैंने बताया पहले पढ़ना है ध्यान से, फिर सोचना है, फिर लिखना है, और लिख के पढ़ना है, नहीं तो पढ़ा पढ़ाया बेकार हो जाएगा। एग्जाम में लिख ही नहीं पाओगे तो पढ़ने क्या ही मतलब यार, है ना। अगर आप एग्जाम में नहीं लिख पाए तो पढ़ने की क्या ही मतलब, कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है। नेक्स्ट चीज आती है कि पिछले पांच साल की, ये बहुत महत्वपूर्ण काम है, जो पिछले पांच सालों में पूछे गए, जो पिछले पांच सालों में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्न है भैया, उसको तैयार कर लो। सर ये कहां से पाएंगे? आप अपने क्वेश्चन बैंक से देख सकते हैं कि पांच साल में कौन-कौन महत्वपूर्ण प्रश्न है। या फिर देखो, मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, इन सभी चीजों को मैंने इस वरदान बैच में दिया, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। देखो आपको लगे कि इससे बढ़िया कहीं और बैच है, और इससे सस्ता है, इससे बढ़िया है, तो आप वहां पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन कर लेना कहीं पे भी, क्योंकि यहां पर आपको चीजें एक सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाएंगी। इसमें आपको पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे, है ना। आप यहाँ पे देखो, इस बैच में आपको पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे, पिछले पांच साल के महत्वपूर्ण प्रश्न मिल जाएंगे, मॉडल पेपर गेस पेपर तो मिलेगा, इसका अभी जरूरत नहीं है, पहले आप इतना तैयार कर लो, उसके बाद मॉडल पेपर गेस पेपर का यूज करना। पहले आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो तैयार कर लो, जब इंपॉर्टेंट तैयार कर लो तो गेस अपने आप तैयार हो जाएगा। तो पहले इंपॉर्टेंट तैयार करो, और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लाइव क्लास और सब कुछ मिल जाएंगी, टेस्ट भी मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगा। जो टेस्ट लगाना है तो आप चैप्टर वाइज टेस्ट भी मिल जाएगा, ऑब्जेक्टिव वाला आपको फायदा करेगा, ठीक है। अगर आपको इससे बढ़िया भी कहीं मिले तो आप वहां कर सकते हो, लेकिन हाँ जो बात मैं बता रहा हूं ये पूरी चीजें आपको इसमें मिल जाएंगी, कहीं पे भी भटकना नहीं। सब चैप्टर वाइज आपको अपलोड है, सब चैप्टर वाइज वहां पे पढ़ाया गया है, वो भी लाइव पढ़ाया गया है, है ना। अब ये नहीं कर रहा हूं एक जनवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहा है और एक जनवरी से आपको इसमें लाइव पढ़ाया जाएगा, ये बात मेरी, मैं आपको देखो कभी भी गलत चीजें का राय मैं नहीं देता हूं, ईमानदारी पूरी बरतता हूं आप लोगों के साथ, मेहनत करता हूं आप लोगों के साथ। ये बैच आपका एक दो महीने पुराना है, आप लोगों को पता है। इसमें आपको चैप्टर वाइज चैप्टर लाइव पढ़ाया गया है और वो चीजें सेम है, एक चैप्टर में दो तीन वीडियो बस है और वो भी इंपॉर्टेंट का वीडियो है। और लास्ट टाइम में ये बैच वाकई में आपके बोर्ड एग्जाम के लिए वरदान साबित होगा। और इसमें आपको क्या करना है, है ना, आप इसको ज्वाइन करके केवल आप इस बैच में जो भी चीजें दी गई हैं उसको पढ़िए। सबसे बड़ी बात, इसमें आपको नोट्स भी दिया रखा है, नोट्स भी आपको प्रिंटिंग फॉर्म में नोट्स दे रखा है, तो आप नोट्स भी आराम से पढ़कर याद कर सकते हो और अच्छे तरीके से कर सकते हो, बढ़िया तरीके से याद कर सकते हो। सब चीजें इसमें दे रखी हैं और सभी विषय इसमें physics, chemistry, math, Hindi, English, bio. सब फीस भी बहुत ज्यादा, फीस मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए, दो सौ निन्यानवे रुपए में आपके सभी विषय है, एग्जाम तक के लिए फीस है। देखो मैं बहुत ज्यादा फीस नहीं ले रहा हूं कि आपको प्रमोशन कर रहा हूं, अगर आपको लेना है तो लीजिए, नहीं लेना है तो मत लीजिए, लेकिन हाँ जो चीजें मैं ये बताया हूं इसको इस तरीके से तैयार कर लीजिए। अगर ऐसा आपको कहीं और मिले तो वहां से कर लीजिए, नहीं कर लीजिए आप। अगर इतना करेंगे तभी आपका अच्छा परसेंटेज आएगा। आप किताब खोल के पढ़ना चाहेंगे तो नहीं पढ़ पाएंगे। अब यहां पे सब कुछ पढ़ाया गया, लेक्चर है, आप कर सकते हैं आसानी से। और दो सौ निन्यानवे रुपए क्या ही है, हाँ इतना तो आप बुक वो जो आता है मॉडल वगैरह में कितना खर्चा कर दिए होंगे उसको भी नहीं पढ़ पाओगे कभी, है ना। क्वेश्चन बैंक में कितना खर्चा किए उसको भी नहीं पढ़ पाओगे। यहाँ पे रहेगा वीडियो लेक्चर रहेगा तो पढ़ लोगे, ठीक है। और ये पूरी टीम है जो आपको इसमें पढ़ा रही है। नेक्स्ट चीज आती है सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि आप लोगों को ध्यान देना है, नहीं आपको अब कोचिंग जाना है ऑफलाइन, क्यों भैया टाइम पास होता है, नहीं स्कूल जाना है, आपको दो ही काम करना है। देखो आपके नहीं स्कूल वाले कुछ दिला पाएंगे, नहीं कोचिंग वाले कुछ करा पाएंगे, क्यों? क्योंकि अब समय नहीं बचा है। अब आप जो करोगे वह सेल्फ स्टडी करोगे, तभी आपके लिए बढ़िया होगा, तभी आपके लिए बढ़िया होगा। और सेल्फ स्टडी के साथ में अगर कोई दिक्कत होती है तो मैं ये बैच के बारे में आपको बताया, इसका ऑनलाइन आप यूज कर सकते हो, तो इसका ऑनलाइन भी ले सकते हो, ऑनलाइन तरीके से पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है, है ना।
देखो कॉलेज वाले हड़काते होंगे आपको, कॉलेज नहीं आओगे तो ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन एक बात ध्यान रखना, कुछ नहीं करेंगे वो, ठीक है, क्योंकि न तो उनको कॉपी जांचनी है न तो उनको पेपर देखना है, सब काम आपके बोर्ड एग्जाम को वालों को करना है, इसलिए पेपर भी बनाने वाला बाहर का होगा, कॉपी जांचने वाला भी बाहर का होगा, नंबर बाहर वाले को देना है। सर वो प्रैक्टिकल में कुछ कर देंगे, कुछ नहीं करेंगे प्रैक्टिकल में, मेरा विश्वास रखो, वो बहुत करेंगे तो एक नंबर प्रैक्टिकल में कम करेंगे आप, तीस के जगह पे आपको उनतीस देंगे या अट्ठाईस दे देंगे, लेकिन आप थ्योरी में आप दस नंबर बढ़ा सकते हो, बीस नंबर बढ़ा सकते हो, तीस नंबर बढ़ा सकते हो, मेहनत करके, पढ़ाई करके, मेहनत के साथ में, इस बात को ध्यान रखना, इसलिए मैंने आपको बोला। नेक्स्ट चीज आती है भाई कि टाइम टेबल, टाइम टेबल बनाकर जरूर पढ़ाई करें, ये नहीं कि एक ही सब्जेक्ट दिन भर पढ़ते रहें और सब्जेक्ट को पढ़े ही नहीं, ये गलत हो जाएगा आपके साथ। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, समय को एकदम बर्बाद ना करें, एक सेकंड भी समय बर्बाद ना करें कहीं पे टाइम स्कूल जाने में, ये बात हमेशा मैं कहता हूं। टाइम टेबल बना के पढ़ाई करिए, समय को आपको बर्बाद नहीं करना है, और लगातार मेहनत करते रहिए, निश्चित रूप से आप लोगों को फायदा होगा। मेरे भाई केवल ये तीन काम आप लोग कर लो जनवरी के महीने में, फिर मुझे मुझसे इस वीडियो में कमेंट करके बताना सब तैयारी नहीं हुई तो। जो बच्चे जितना पढ़े उसका रिवीजन करें अच्छा से, पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को तैयार करें, लिख लिख कर याद करें, ठीक है, और पिछले पांच साल के महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार कर लें। ये सभी चीजें आपको इस बैच में हुई हैं। चाहते हो तो मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए फीस है, आप ज्वाइन कर सकते हो। इतने रुपए फीस तो क्या ही है, है ना, इससे महंगे महंगे सब लोग दे रहे हैं। इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगा, तो टेस्ट सीरीज भी इतने में आपको कहाँ मिल रहा है ना, सब कुछ चीजें आपको इसमें दिया जा रहा है, ठीक है। बढ़िया तरीके से मेहनत करो, कोई दिक्कत हो तो मुझे जरूर बताइए, हम आप सभी लोगों के साथ हैं, है ना, आप सभी के साथ अंतिम दिन तक रहेंगे, ठीक है। और कहीं पे भी प्रॉब्लम आए जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ठीक है।